तो चलिए, गर्मी हो रही है बहुत, तो ठंडे ठंडे गोंद कतीरे की एक बहुत मज़ेदार रेसिपी लेके आई हूँ। तो देखते रहिए, ये है मज़ेदार gond katira ki kheer. तो कैसे बनाती हूँ ये खीर आप देखिए। गर्मी है, बच्चों को दीजिए, खुद खाइए। तो चलिए, गोंद कतीरा है ना जो गोंद से बिल्कुल थोड़ा सा अलग होता है, ये देखिए इस तरह का होता है। ये बहुत थोड़ा सा भिगोने पर भी ना बहुत सारा हो जाता है। ये रात को मैंने भिगो दिया, आप बहुत जल्दी में हो तो इसको पीस कर मिक्सी में फिर भिगो सकते हो। तो ये देखिए मैंने इस तरह से भिगोया और ये मेरे पास भीगा हुआ है रात का। ये देखिए कितना सुंदर सा ये जेल फॉर्म कर लेता है। जेल नहीं मतलब बिल्कुल फूल जाता है और बिल्कुल ठंडी तासीर का होता है। आप इसे शिकंजी, दूध वगैरह में भी ले सकते हो। तो मैंने सोचा आज एक रेसिपी बनाई जाए। तो चलिए, ये मैंने वन फोर्थ कप मैंने लिया है पोहा। इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे और ना इसको बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है हमने, इसको वाइट ही रखेंगे, बट इसको ड्राई कर लेंगे थोड़ा सा, क्योंकि हमने ना इसको पीसना है। तो आप देखते रहिए कि मैं क्या करने वाली हूँ। बहुत डिलीशियस बनती है। तो गोंद कतीरा की आपने आज तक कौन-कौन सी रेसिपी ट्राई करी है मुझे लिखिएगा। मैंने शॉर्ट्स डाले हुए हैं गोंद कतीरा मिल्क के, पान शेक के, बहुत सारे शॉर्ट्स भी हैं, बट गोंद कतीरा की वीडियो मैं पहली बार अपलोड कर रही हूँ। तो ये मज़ेदार सी बनने वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ ना मैं दूध ले रही हूँ, दो कप दूध के ले रही हूँ। ये देखिए बहुत ज़्यादा कोई दूध नहीं ले रही हूँ। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी बना रहे हो या आप इसको काफ़ी रिड्यूस करने वाले हो तो आप कर सकते हो। तो यहाँ मैंने डाला है इलायची पाउडर, आप साबुत इलायची भी थोड़ा सा पीस के डाल सकते हो, केसर के कुछ धागे, तो केसर से भी बहुत अच्छा फ्लेवर और कलर आ जाता है। अगर केसर नहीं है तो केसर को आप टोटली स्किप भी कर सकते हो। और ये देखिए बिल्कुल इसको मैं पीस लूँगी अभी ठंडा करके पोहे को। तो ये देखिए केसर कितना प्यारा सा कलर छोड़ रहा है। अभी मैंने कुछ कटे हुए, अ, बादाम डाले हैं, आपके पास जो ड्राई फ्रूट है आप वो डाल सकते हो। तो अब मैंने ये देखिए जो पोहा पीसा था ना मैंने उसको डाल दिया है, भुना हुआ पोहा पीसा था, थोड़ा दरदरा रख लिया था मैंने। आप बिल्कुल पाउडर भी कर सकते हो इसको आप, क्योंकि ना उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये डाली थोड़ी सी चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, तीन चम्मच चीनी के चार डाले हैं मैंने। बहुत जितना आप तेज़ मीठा पसंद करते हैं आप उतना डालिए। तो ना जो, अ, गोंद कतीरा है वो बिल्कुल ठंडी तासीर का होता है। अगर आपको गर्मी लग गई है, लू लग गई है, तो आप गोंद कतीरा यूज़ कीजिए शिकंजी में या किस कैसे भी आप यूज़ करते हैं। तो ये मैं मिल्क पाउडर डाल रही हूँ दो चम्मच, ये टोटली ऑप्शनल है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है आप मलाई का एक चम्मच डालिए, वो भी थिकनेस देगा इसको।
तो ये देखिए बहुत क्रीमी सा हो गया है, बट थोड़े से लम्ब्स बन गए हैं, तो मैं इनको डिज़ोल्व कर लूँगी। तो नहीं तो ना दूध को थोड़ा सा जो मिल्क पाउडर है उसको घोल के डाल दीजिए मिल्क में ही। तो ये बन गई है हमारी मज़ेदार सी खीर। तो अभी बने रहिए, अभी वीडियो पूरी नहीं हुई है। और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है और वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट नहीं करा है तो प्लीज़ कर दीजिए, क्योंकि ये रेसिपी बहुत ही डिलीशियस है। और जितना हमने पोहा लिया था ना वन फोर्थ कप, उतना ही भीगा हुआ मैंने गोंद कतीरा डाल दिया और ठंडा होने पे डाला है, बिल्कुल गर्म खीर में नहीं डालिए। फ्रिज में रख के मैंने पहले खीर ठंडी कर ली थी। तो ये ऊपर से ड्राई फ्रूट और गोंद कतीरा और डाल दिया है मैंने, केसर वाला गोंद कतीरा था। तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? और क्या आप देखिए पूरा नट्स के साथ इसको करिए डेकोरेट, हो गया ना बिल्कुल हेल्दी वर्जन। और अगर इसमें आप चीनी नहीं डालना चाहते हो, आप मीठे का कोई भी सब्सटीट्यूट डालोगे तो भी चलेगा। मीठा हमें तो चीनी पसंद है, आप गुड़ शक्कर भी डाल सकते हो। तो ये देखिए मज़ेदार सी खीर हमारी तैयार है। तो कैसी लगी मेरी वीडियो ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching. Stay blessed, stay tuned.